नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, सबसे पहले आप सब लोगों से ये अपील है कि आप घर में रहें, सुरक्षित रहें, अपना ख्याल रखें और अपने साथ साथ अपनों का भी ख्याल रखें। N T A U G C NET J R F Hindi की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई 5 पढ़ रहे हैं और इसमें हमने जो महत्वपूर्ण कविताएं हैं उनको रखा है। और इससे पहले हमने नागार्जुन के संदर्भ में जो प्रगतिवाद के प्रमुख कवि माने जाते हैं उनकी जो कविताएं हमारे पाठ्यक्रम में शामिल थी उसके बारे में discuss कर लिया था। तो अगर आपने अभी तक वो वाले हमारे प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे हैं जहां पर हमने उनकी कंप्लीट व्याख्या की है, नागार्जुन के संदर्भ में जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो रखी हुई हैं, तो आप इकाई 5 के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको पहले देख सकते हैं, वहां पर हमने उनकी व्याख्या रख दी है। और इसके साथ ही साथ इकाई 5 में हमने कविता वाले पोर्शन से कुछ एक मॉक टेस्ट भी किए हैं, तो आप उनको भी देख सकते हैं। तो लेक्चर की शुरुआत करने से पहले दोस्तों एक और महत्वपूर्ण चीज़ आपके लिए ये भी है कि N T A U G C NET J R F Hindi के जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं उनके जो लगभग 1000 प्रश्न हैं हमने व्याख्या सहित रखे हुए हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप उनको सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। और आज हम इसमें पढ़ने वाले हैं देखिए कलगी बाजरे की। तो कलगी बाजरे की जो कविता है देखिए इसके जो रचनाकार माने जाते हैं ये सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी को माना जाता है। और जो अज्ञेय हैं देखिए ये किस तरीके के रचनाकार हैं, ये आपके जो प्रयोगवाद के प्रवर्तक इनको कहा जाता है और अस्तित्ववाद में इनकी गहरी आस्था मानी जाती है और मनोविश्लेषणवादी साहित्यकार भी इनको कहा जाता है। ठीक है, अधिकतर जो ख्याति इनको मिली है वो मिली है इनको इनकी जो कृतियां हैं, आपकी जो रचनाएं, जो काव्य है उसके जो लगभग 17 के आसपास इन्होंने काव्य रचे हैं और अधिकतर प्रसिद्धि का कारण भी वही रहा है इनका। और तीन इनके जो महत्वपूर्ण उपन्यास हैं, शेखर एक जीवनी, नदी के द्वीप, अपने अपने अजनबी। तो हर एक विधा को इनमें इन्होंने लिखने की कोशिश की है, हर एक विधा में इनकी कहानी संग्रह भी हैं, लेकिन मेनली हमारा आज का जो विषय है वो है इनकी जो प्रसिद्ध कविता है कलगी बाजरे की। लेकिन कलगी बाजरे की कविता की शुरुआत करने से पहले, इसकी व्याख्या करने से पहले हम अज्ञेय के बारे में और इस कविता के बारे में थोड़ी सी चीज़ें जान लेते हैं। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे पहले लिखा गया है अज्ञेय व कलगी बाजरे की कविता के संदर्भ में महत्वपूर्ण तथ्य। तो ऐसे कौन कौन से तथ्य हैं जो अज्ञेय व कलगी बाजरे की कविता के संदर्भ में बन सकते हैं या पूछे जा सकते हैं, वो मैंने आपके बीच में यहाँ पर रख दिए हैं। तो एक चीज़ तो मैंने आपको पहले ही कही कि आपको जितने भी रचनाकार हैं उनका जो जन्म वर्ष है वो याद रख लेना है यूजीसी नेट हिंदी की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि क्रमानुसार जो प्रश्न है वो कई बार पूछा जाता है। ठीक है, तो इनका जो जन्म है देखिए ये हुआ था 1911 में और उनकी मृत्यु मानी जाती है 1987 में। तो इनका जन्म कब हुआ था? 7 मार्च 1911 को हुआ था उत्तर प्रदेश में। ठीक है, तो ये भी आपने याद रखना है, उत्तर प्रदेश के देवरिया जो जिला है वहां पर इनका जन्म हुआ था। और इनको क्या माना जाता है देखिए, प्रयोगवाद का प्रवर्तक माना जाता है। तो प्रयोगवाद का प्रवर्तक इनको माना जाता है और प्रयोगवाद का जो प्रवर्तन है वो कहाँ से माना जाता है? वो माना जाता है तार सप्तक के प्रकाशन से। और तार सप्तक का प्रकाशन कब हुआ था? ये हुआ था 1943 में। तो ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। तो बहुत सारे विद्यार्थी यहाँ पर गलती क्या करते हैं, वो ये करते हैं कि उसको पहला तार सप्तक कहते हैं, जो कि अपने आप में गलत है, है ना। जो तार सप्तक है उसका सिर्फ और सिर्फ नाम क्या है? तार सप्तक ही है। दूसरा सप्तक, तीसरा सप्तक, इस तरीके से ये नाम रखे गए हैं। तो आपने इन चीज़ों को याद रखना है, इसमें गलत मत करना, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे विद्यार्थी क्या हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, तो आई होप आप सब लोग इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। पहला सप्तक ना बोल के उसको क्या कहेंगे हम, सिर्फ और सिर्फ तार सप्तक। ठीक है, तो तार सप्तक के प्रकाशन से ही प्रयोगवाद का आरंभ माना जाता है 1943 से। और उसके अलावा देखिए अस्तित्ववाद में इनकी आस्था थी, जो सिगमंड फ्राइड की हम बात करते हैं। देखिए मनोविश्लेषणवाद, वही चीज़ अज्ञेय के उपन्यासों में, अज्ञेय की जो कहानियों में हमें देखने को मिलती है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण चीज़ है इनके संदर्भ में। कई बार ऐसा परीक्षा में पूछा जाता है कि जो अज्ञेय है वो किस तरीके के साहित्यकार हैं, तो ये आपके मनोविश्लेषणवादी साहित्यकार या आप कह सकते हैं कि अस्तित्ववादी साहित्यकार। अगर हम बात करें देखिए इनका जो प्रथम काव्य संग्रह कौन सा है, तो लगभग इनके सत्रह काव्य संग्रह है। आगे हम जानेंगे इनके बारे में कि इनके जो सत्रह काव्य संग्रह है इनको कैसे हम एक या दो पंक्तियों में पूरा का पूरा याद कर सकते हैं बिल्कुल क्रमानुसार। तो आपने इसको भी ध्यान से देखना है। तो यहाँ पर देखिए जो प्रथम काव्य संग्रह है वो है भगनदूत, और भगनदूत इन्होंने लिखा था 1933 में। तो 1933 में इन्होंने इसकी रचना की थी, आपका जो पहला काव्य संग्रह है इनका भगनदूत। तो ये भी हो सकता है कई बार छोटी मोटी परीक्षाओं में आपको ये भी पूछा जाए कि अज्ञेय जो थे, जो मनोविश्लेषणवादी थे, इनका जो पहला काव्य संग्रह कौन सा है, तो ये है देखिए भगनदूत, 1933 में इन्होंने इसको लिखा था। हालांकि जो आपका प्रयोगवाद है वो लगभग इसके 10 साल बाद का है, लेकिन इनका जो लिखना इन्होंने कब से आरंभ कर दिया था देखिए 1930 के आसपास से। ठीक है, तो ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। उसके बाद है देखिए अगली जो महत्वपूर्ण पंक्ति है या अगला जो कथन है या अगला जो तथ्य है, वो कहते हैं कि कलगी बाजरे की 1949 की जो हमारी पाठ्यक्रम में शामिल इनकी कविता है जो उन्नीस सौ उनचास में लिखी है कलगी बाजरे की, ये किस काव्य संग्रह में संकलित है, तो ये है जो हरी घास पर क्षण भर, इनका जो काव्य संग्रह है देखिए इस पर ये आपका संकलित है इस काव्य संग्रह में। ठीक है, तो हो सकता है ऐसा प्रश्न पूछा जाए कि कलगी बाजरे की कविता किस काव्य संग्रह में संकलित है, तो वह है आपकी हरी घास पर क्षण भर। ठीक है, फिर आता है देखिए कलगी बाजरे की कविता का मूल प्रतिपाद्य क्या है, तो ऐसा प्रश्न यूजीसी नेट में पूछा जाता है, है ना, तो इसको आपने याद रख लेना है। तो यहाँ पर देखिए सिंपल सा आपको क्या करना है कि जो कलगी बाजरे की कविता है उसका मूल प्रतिपाद्य है आपकी जो पुरानी परंपराएं हैं, जो पुराने उपमान हैं, है ना, उनको क्या करना है, सिरे से नकारना है और नई जो परिपाटी है उसकी शुरुआत करना है। तो आप आग, आगे देखेंगे भी कि जो आपके अज्ञेय हैं उन्होंने अपनी जो प्रेमिका है उसकी तुलना जो पुराने प्रतीक हैं उनसे न करके क्या की है, चिकनी हरी घास और जो छरहरी कलगी बाजरे की है उसके साथ उन्होंने उसको उपमित करने की कोशिश की है। ये हम देखते हैं कि नए सिरे से या नए तरीके से नई परिपाटी की उन्होंने शुरुआत करने की कोशिश इस कविता के माध्यम से की है। और यही इस कविता का मूल प्रतिपाद्य भी है कि जो पुराने उपमान हैं वो मैले हैं, है ना। अब जो हरी बिचली घास है उसके साथ वो अपनी प्रेमिका को, अपनी प्रेयसी को उपमित करते हैं और एक अलग तरीके से इन्होंने इस कविता को लिखने की कोशिश की है और जिसमें असीम समर्पण की भावना की बात इन्होंने इसमें कही है। ये चीज़ हमें देखने को मिलती है। तो ये था अज्ञेय के बारे में संक्षिप्त सा जानकारी और इसके साथ इनकी जो पहली रचना कौन सी है, हो सकता है कई बार आपको पूछा जाए कि इनका अंतिम काव्य संग्रह कौन सा है, तो इनका जो अंतिम काव्य संग्रह है वो भी हम आगे देखेंगे। ऐसा कोई घर आपने देखा है, जो 1986 में इन्होंने लिखा था और उन्नीस सौ सतासी में इनकी मृत्यु हो गई थी। ठीक है, तो चलिए ये तो बात होगी अज्ञेय और कलगी बाजरे के संदर्भ में। अब हम देख लेते हैं इसके पश्चात कि इनकी जो सत्रह काव्य संग्रह है उनको हम सिंपल एक या दो लाइनों में कैसे याद रख सकते हैं। जैसा कि आपने थंबनेल में देख भी लिया था कि आपकी जो अज्ञेय की जितनी भी रचनाएं हैं उनको आप कैसे आसानी से याद रख सकते हैं एक पंक्ति से, वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए सिंपल सा आपको अज्ञेय की जो रचनाएं हैं उनको क्रम से याद रखने के लिए सिंपल सी ट्रिक है और इस ट्रिक का इस्तेमाल वो व्यक्ति न करें जिनको अज्ञेय की रचनाओं को याद जिन्होंने कर लिया है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के लिए ट्रिक्स भी अपने आप में एक गले की फांस बन जाती है, है ना। तो अगर आपको ये अच्छी लगे तभी इसका इस्तेमाल कीजिए और जिनको याद है इसके इसका जो अज्ञेय की जो सत्रह काव्य संग्रह हैं, हालांकि सत्रह के सत्रह नहीं पूछे जाएंगे आपको, ये मैं भी जानता हूँ, लेकिन फिर भी जिसको याद नहीं है अगर उनको लगता है ये कि सही है इसको याद करना, तब आप इसको फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, अज्ञेय के दूत को चिंता इतनी हुई कि हरी घास पर बावरों की तरह इंद्र की प्रभा के आंगन पर शैवाल की नाव पर पहुंचा और कहता है कि मैं जानता हूं कि सागर में सन्नाटा वृक्ष और नदी ने देखा है। तो ये एक पंक्ति है। देखिए सबसे पहले ये क्या बोलता है कि जो अज्ञेय का दूत है उसको चिंता इतनी हुई कि हरी घास पर क्या किया उसने, बाबरों की तरह इंद्र की प्रभा के आंगन पर शैवाल की नाव पर पहुंचा और कहता है कि मैं जानता हूं कि सागर में जो सन्नाटा है वो किसने देखा है, वृक्ष और नदी ने देखा है। तो यहां से देखिए हम इन सबको कैसे याद रख सकते हैं। तो देखिए दूत से आपने सिंपल से याद रखना है क्या, आपका जो भगन दूत है, जो इनका पहला काव्य संग्रह माना जाता है, है ना, 1933 में। फिर चिंता से चिंता ही है और इसका रचना काल है देखिए 1942। इतनी इतनी से आपने याद रखना है इत्यलम उन्नीस ठीक है, हरी घास पर क्षण भर, तो ये इससे हो जाएगा हरी घास पर क्षण भर, तो ये है आपका देखिए उन्नीस सौ उनचास। बाबरों की तरह से मतलब है बावरा अहेरी, है ना, तो बावरा अहेरी का रचनाकाल है उन्नीस सौ चौवन। इंद्रधनुष रौंदे हुए ये, तो ये है आपका इंद्र से, इसको आपने याद रख लेना है। इतना तो आपको याद होगा कि अज्ञेय की ये रचना है, है ना, इंद्रधनुष रौंदे हुए ये उन्नीस सौ सत्तावन। तो देखिए सिस्टमेटिक तरीके से हम जा रहे हैं। प्रभा से देखिए क्या है, अरि ओ करुणा प्रभामयी, ठीक है, तो इसका जो रचना काल कब है देखिए ये है 1959। और आंगन के पार द्वार, ठीक है, आंगन के पार द्वार, तो ये आपने आंगन से ही याद रखना है, आंगन पर जो लिखा हुआ है यहाँ पर, ये कब लिखी गई थी 1961 में। उसके बाद जो शैवाल है देखिए, ठीक है, सुनहले शैवाल इनकी एक रचना है 1966 में। फिर है नाव, कितनी नावों में कितनी बार, तो ये है आपका उन्नीस सौ सड़सठ में। और मैं जानता हूँ, तो ये है इनकी ऐसी ही रचना है क्योंकि मैं उसे जानता हूँ, ये उन्नीस सौ उनहत्तर में लिखी थी। सागर से आपने याद रखना है सागर मुद्रा, जो 1970 में लिखी थी। और सन्नाटा से आपने रखना है पहले मैं सन्नाटा बुनता हूँ, तो ये कब है 1973 से। और फिर वृक्ष से याद रखना है महावृक्ष के नीचे, महावृक्ष के नीचे है 1977। और नदी से याद रखना है नदी की बांक छाया, और ये है 1981। देखा है मतलब जो इनका आखिरी काव्य संग्रह है वो है ऐसा कोई घर आपने देखा है। तो देखिए सत्रह की सत्रह जो इनकी रचनाएं थी, जो काव्य संग्रह हैं इनके, वो हमने इस पंक्ति में समाहित कर लिए हैं। हालांकि ये वाक्य थोड़ा सा लंबा है, थोड़ा सा अजीब जैसा है, लेकिन फिर भी अगर आप एक बार इसको याद कर लेते हैं तो मैं समझता हूं कि इसको भूलने की आपकी कोई गुंजाइश ही नहीं रह जाती। ठीक है, तो एक बार मैं इसको फ्लो के साथ बोलता हूँ। अज्ञेय के दूत को इतनी चिंता हुई, या फिर अज्ञेय के दूत को चिंता इतनी हुई कि हरी घास पर बाबरों की तरह इंद्र की प्रभा के आंगन पर शैवाल की नाव पर पहुंचा और कहता है कि मैं जानता हूं कि सागर में जो सन्नाटा है वो वृक्ष और नदी ने देखा है। ठीक है, तो प्रैक्टिस से आप इसको दो या तीन बार या लगातार दो तीन दिन आप इसको प्रैक्टिस करते रहेंगे तो डेफिनेटली आप इसको याद रख सकते हैं। और मैं फिर से कह रहा हूं कि वो लोग इसको बिल्कुल भी फॉलो ना करें जिनको याद हो चुकी है ये ट्रिक, या जो लर्नर हैं या जो जिन्होंने अभी तक कोशिश नहीं की थी इनके काव्य संग्रह को सिस्टमेटिक तरीके से याद रखने की, तो आप इनको यहाँ से याद रख सकते हैं। ये छोटा सा प्रयास था, अगर आपको ठीक लगे तो आप इसको फॉलो कर सकते हैं। चलिए, ये तो बात हो गई अज्ञेय की जो प्रमुख रचनाएं थी और इनको आप कैसे याद रख सकते हैं इनके काव्य संग्रह को। अब हम जान लेते हैं देखिए कि अज्ञेय की जो कविता है, जो कलगी बाजरे की है, जो हमारा आज का मेन विषय भी है, उस पर आ जाते हैं और हम देख लेते हैं कि उसमें वो क्या-क्या चीज़ें कह रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए, हरी बिछली घास दोलती कलगी छरहरी बाजरे की, हरी बिछली घास दोलती कलगी छरहरी बाजरे की। हरी बिछली का मतलब क्या है कि जो आपकी घास है, है ना, वो हरी और बिछली, बिछली मतलब कैसी है वो, एक तरीके से चिकनी है, उसके ऊपर ओस की हल्की हल्की बूंदें हैं जिसकी वजह से उसमें एक तरीके से चिकनाहट आ गई है और वो एक चमक अपने आप में दे रही है। दोलती कलगी छरहरी बाजरे की, दोलती का मतलब हिलती डुलती, कलगी मतलब आपकी जो एक तरीके से बाली जो चोटी है, ठीक है, छरहरी बाजरे की, बाजरे की जो चोटी है वो हिल रही है, डुल रही है, ऐसा मैं तुझे कहता हूँ। किसको? अपनी प्रेयसी को, जो आपके अज्ञेय हुए हैं देखिए वो यहाँ पर कह रहे हैं अपनी प्रेमिका के लिए, या फिर यूं कहिए कि कविता में जो उपमान है वो इन्होंने क्या देने की कोशिश की है, हरी घास जो चिकनी घास है उसको और जो छरहरी कलगी है बाजरे की उसके साथ उसने उपमित करने की कोशिश की है अपनी प्रेमिका को, अपनी प्रेयसी को कवि ने यहाँ पर। आगे देखिए ये क्या कह रहे हैं, अगर मैं तुमको ललाती सांझ के नभ की अकेली तारिका अब नहीं कहता। मतलब क्या है, अगर मैं तुमको, किसको, अपनी प्रेयसी को, ललाती सांझ मतलब संध्या के समय, सांझ के समय जो ललाती आसमान में जो लाली छा जाती है, नभ की अकेली तारिका मतलब आसमान में जो इकलौता छोटे पहले जैसे आप शाम को समय देखते हैं ना कि आसमान में बिल्कुल शांति होती है, लालिमा होती है और बीच में से एक अकेला इकलौता तारा निकलता है। अब नहीं कहता कि मतलब हे प्रिय, मैं अब तुझे वो चीज़ संध्या की लालिमा और अकेली तारिका या अकेला तारा नहीं कहता। या शरद के भोर की निहार नहाई कुई, टटकी कली चंपे की वगैरह तो नहीं कारण कि मेरा हृदय उथला या कि सूना है या कि मेरा प्यार मैला है। तो देखिए यहाँ पर कवि क्या कह रहा है कि अब मैं तुझे वो लाली भी नहीं कहता, अकेली तारिका भी नहीं कहता, या शरद के भोर की, या मतलब आपकी जो शरद ऋतु की जो सुबह है, भोर का मतलब हुआ सुबह, ठीक है, उसकी निहार, निहार का मतलब जो धुंध है वो, या फिर निहाई कुई, है ना, कुई का मतलब है आपका कुमुदनी, ठीक है, एक तरीके का जो फूल है, फूल है, ठीक है, जो कोहरे से एक तरीके से क्या है, दबा हुआ है, है ना। शरद की सुबह में जो निहार है, जो उसकी उसकी धुई है, है ना, उसमें जो आपकी कुमुदनी है वो भी मैं तुझे अब नहीं कहता, न ही तुझे जो आपकी टटकी कली चंपे की वगैरह। तो तो टटकी कली का मतलब है कि चंपे की जो ताज़ी कली है वो भी मैं तुझे अब नहीं कहूँगा। नहीं कारण कि मेरा हृदय उथला या कि सूना है या कि मेरा प्यार मैला है। मतलब कहने का मतलब ये है, देखिए आपने देखा होगा बहुत सारे प्रेमी अपनी प्रेमिका के लिए अलग-अलग तरीके से, या फिर वही लगातार कि तुम मेरे लिए ये हो, है ना, उस सुबह के समान हो जहाँ पर जो आपकी कुमुदनी है या चंपे की कली के समान तुम मेरे लिए हो। कवि कह रहा है कि मैं तुझे ये सब चीज़ें नहीं कहता, इसका कारण ये नहीं है कि जो मेरा हृदय, मतलब मैं ये इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मेरा हृदय उथला है। उथला का मतलब होता है कि कम जिसमें गहराई हो या फिर जिसमें संवेदना हो, कम संवेदना हो, ऐसा नहीं है, है ना, कि मेरा प्यार जो है वो मैला है या उसमें कुछ खोट है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मैं तुझे ये सब चीज़ें नहीं कह रहा हूँ, सिवाय इसके कि मैं तुझे हरी बिछली घास और डोलती कलगी छरहरी बाजरे की कह रहा हूँ कि बाजरे की जो कली कलगी है, जो बाली है, जो हवा में हिल रही है, मैं तुझे वो कह रहा हूँ। ये सब चीज़ें नहीं कह रहा हूँ कि तू अकेली तारिका है मेरे लिए, मेरे लिए तू शाम के समान सुंदर है, ये सब चीज़ें मैं तुझे नहीं कह रहा। इसका मतलब ये नहीं है कि मेरा जो है तेरे प्रति जो प्रेम है वो कम है, या मेरे हृदय में संवेदना नहीं है, या मेरा हृदय में तेरे लिए जो प्रेम है वो कम है, इसका कारण ये नहीं है, ये कहते हैं यहाँ पर कवि। सिंपल सी बात है। तो चलिए आगे देखते हैं कि ये ऐसा क्यों कह रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, इसके बाद ये कहते हैं कि बल्कि केवल यही, ये उपमान मैले हो गए हैं। तो यहाँ पर इन्होंने क्लियर कर दिया कि मैं तुझे क्यों ये चीज़ नहीं कह रहा हूँ। वो कहता है कि बल्कि केवल यही कि ये उपमान मैले हो गए हैं। उपमान से मतलब क्या होता है, देखिए, जब हम किसी चीज़ की तुलना किसी दूसरी चीज़ के साथ करते हैं उसको कहा जाता है उपमान। ठीक है, जैसे मृग नयनी, ठीक है, मृग के समान नैनों वाली, ठीक है, तो इसमें क्या है आपका, मतलब तुलना कर रहे हैं ना कि किसके समान तुलना की गई है, उपमा किसके समान दी गई है उसको वहां पर मृग के नयनों के समान। ठीक है, तो ये आपने याद रखना है। बल्कि केवल यही, ये उपमान मैले हो गए हैं। कौन से उपमान? जो आपका कुमुदनी है, चंपे की कली है, या फिर भोर का तारा, संध्या का तारा जो है, या फिर जो लालिमा है संध्या के समय की, वो सब क्या हैं, ये जो उपमान हैं, ये जो चीज़ें हैं जो हर एक प्रेमी अपनी प्रेमिका के लिए करता है, ये मैले हो गए हैं और मैं नहीं चाहता कि इस तरीके की बात जो है तुझे कहूँ। ठीक है, जिससे तेरा जो जो आकर्षण है या जो तेरी तेरे अंदर जो बात है वो कम हो जाएगा, मतलब तेरा महत्व जो है वो उससे कम हो जाएगा। देवता इन प्रतीकों के कर गए हैं कूच, मतलब ये जो प्रतीक हैं इनके जो देवता है, इनके अंदर जो एक आकर्षण है या इनके अंदर जो एक शक्ति है वो इन प्रतीकों की कूच कर गई है। मतलब ये इतने कॉमन से हो गए हैं, उनके कहने का मतलब ये है कि हर कोई इनका ही इस्तेमाल कर रहा है और जिसकी वजह से इनकी जो चमक है वो छूट गई है। देवता इन प्रतीकों के कर गए हैं कूच, मतलब इसमें जो बात है इन प्रतीकों में वो बात अब इसमें नहीं रही है, ये मैले हो गए हैं, है ना। तो कहने का मतलब उनका यही है। तो हम भी देखते हैं कि एक ही अगर हम चीज़ देख बार बार देखते हैं तो ऐसा लगता है कि यार ये तो कॉमन है, इसमें क्या क्या नया है, है ना। तो यही चीज़ यहाँ पर अज्ञेय जी कह रहे हैं। कभी बासन अधिक घिसने से मुलम्मा छूट जाता है। यहाँ पर वो आगे कह रहे हैं कि जिस तरीके से बार बार हम देखते हैं कि बर्तन को हम घिसते हैं तो उसकी जो कलई है वो निकल जाती है, वो घिस घिस के अलग उसका रूप हो जाता है, ठीक है। मगर क्या तुम नहीं पहचान पाओगी, ये आगे वाली पंक्ति में ये कह रहे हैं। देखिए यहाँ पर इन्होंने पहले क्या कह दिया कि ये उपमान मैले हो गए हैं, देवता इन प्रतीकों के कर गए हैं कुछ, ठीक वैसे ही जैसे आपके बर्तन बार बार रगड़ने से अपनी चमक दमक छोड़ देते हैं, वैसे ही ये उपमान भी मैले हो गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए, मगर क्या तुम नहीं पहचान पाओगी, मगर क्या तुम नहीं पहचान पाओगी तुम्हारे रूप के, तुम हो निकट हो इसी जादू के, निजी किस सहज गहरे बांध से, किस प्यार से मैं कह रहा हूं, अगर मैं यह कहूं कि बिछली घास हो तुम, लहलहाती हवा में कलगी छरहरी बाजरे की। तो देखिए आगे ये क्या कह रहे हैं, मगर क्या तुम नहीं पहचान पाओगी, क्या तुम नहीं जानती या तुम स्वयं को नहीं पहचान पाओगी कि तुम्हारे रूप के सिर्फ और सिर्फ तुम ही निकट हो, है ना, इसी जादू के। निजी किसी सहज गहरे बांध से किस प्यार से मैं कह रहा हूं, क्या तुम इतना भी नहीं समझ पा रही हो कि मैं कितने जुड़ाव से, लगाव से और प्रेम भाव से ये चीज़ें कह रहा हूं आपके लिए कि तुम मेरे लिए क्या हो, बिछली घास हो तुम। बिछली घास क्यों हो, आगे हम ये चीज़ देखेंगे। लहलहाती हवा में कलगी छरहरी बाजरे की, कि मतलब जो हवा से लहरा रही है, कलगी लहरा रही है, छरहरी है जो बाजरे की है, वो हो तुम मेरे लिए, है ना। वो सारी चीज़ें तुम नहीं हो। तुम इस चीज़ को क्यों नहीं समझती कि जो चीज़ मैं तेरे लिए कह रहा हूँ वो मैं कितनी शिद्दत से और कितने अंतर्मन से, आंतरिक अपने बिल, बिल्कुल दिल की गहराइयों से कह रहा हूँ, क्या तुम इस चीज़ से अनभिज्ञ हो, है ना। ये यहाँ पर अज्ञेय जी कह रहे हैं अपनी प्रेयसी के लिए। नेक्स्ट आता है देखिए इसके पश्चात आगे वो कहते हैं कि आज हम शहरातियों को पालतू मालंच पर संवरी जूही के फूल से सृष्टि के विस्तार का, ऐश्वर्य का, औदार्य का, कहीं सच्चा कहीं प्यारा एक प्रतीक बिछली घास है या शरद की सांझ के सूने गगन की पीठिका पर डोलती कलगी अकेली बाजरे की। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर समस्त संसार को इन्होंने इसमें समाहित करने की कोशिश की है कि जो आपके जो शहरी हैं, ठीक है, जो शहराती हैं, देखिए शहराती का मतलब होता है आपका शहर के रहने वाले जो शहरी लोग हैं, तो उनके लिए जो जूही के फूल हैं, देखिए जूही के फूलों से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट क्या है आपकी, ये चीज़ें हैं जो कलगी बाजरे की और जो आपकी हरी बिछली घास है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो देखिए आज हम शहरातियों को पालतू मालंच पर संवरी जूही के फूल से सृष्टि के विस्तार का, ऐश्वर्य का, औदार्य का कहीं सच्चा कहीं प्यारा एक प्रतीक बिछली घास है। मतलब जो शहरवासी हैं उन्होंने कभी भी इस तरीके का जो ये हमारी जो प्राकृतिक सुंदरता है इससे वो एक तरीके से अनभिज्ञ है। उसको इन्होंने कहाँ पर देखा है, सिर्फ और सिर्फ अपने जो बगीचे हैं, जो अपने घर के आंगन में उनको, या फिर पालतू मलंच, मतलब पालतू मालंच का मतलब होता है एक बाग छोटा सा, है ना, जो आप गमलों के जरिए देखते हैं जिसको, जैसे शहरों में जो चीज़ होती है, जैसे घर में ही, ठीक है। पालतू मलंच पर संवरी जूही के फूल से, कि जो जूही के फूल हैं, है ना, उनके लिए एक तरीके से वही है, लेकिन सृष्टि के विस्तार का, ऐश्वर्य का, औदार्य का कहीं सच्चा कहीं प्यारा एक प्रतीक बिछली घास ही है। कि जो सृष्टि का जो समस्त संसार है उसका जो विस्तार है, उसकी जो समृद्धि है, उसकी जो उदारता है, उसका जो खुलापन है, औदार्य का मतलब है उदारता, ठीक है, वो कहीं सच्चा कहीं प्यारा एक प्रतीक कौन सा है, बिछली घास में ही है। आप देखते हैं कि उन चीज़ों को वो ज़्यादा महत्व नहीं देते हैं। हम जब पहाड़ों की ओर या प्रकृति की ओर आते हैं तो ज़्यादा अच्छा महसूस करते हैं। जो हरी बिछली घास है उसमें ही हम आनंदित हो जाते हैं, है ना। कभी आप शिमला आएंगे या फिर हिमाचल में देखते हैं आप, जो हमारी सुंदर सुंदर जगह हैं, जो पहाड़ी जगह हैं, वहाँ पर हम देखते हैं कि हम उस घास को देख के ही आनंदित हो जाते हैं, उसकी सरलता को देखकर, उसकी जो साधारणता है उसको ही देखकर। यही चीज़ यहाँ पर कह रहे हैं कि जो जूही की कली भले ही उसको अच्छे तरीके से सजाया गया हो, संवारा गया हो, लेकिन उसमें जो ज़्यादा शक्ति है वो किस में है एक तरीके से आकर्षण की, वो आपका जो प्राकृतिक सुंदरता है उसमें ही देखने को मिलती है। और यही चीज़ अज्ञेय अपनी प्रेयसी से यहाँ पर कहने की कोशिश कर रहे हैं कि तुम्हारी जो सादगी है वो एक तरीके से नेचुरल है, प्राकृतिक है, है ना। क्यों? ठीक वैसी ही जैसे उस बिछली घास की तरह, उस चिकनी घास की ही तरह, या शरद की सांझ के सोने गगन की पीठिका पर डोलती कलगी अकेली बाजरे की। ठीक है, तो जो सारी चीज़ें हैं देखिए वो इसमें ही समाहित हैं आपकी इन दो चीज़ों में, ये अज्ञेय यहाँ पर कह रहे हैं। आखिर में देखिए आगे आगे क्या कहते हैं ये लास्ट में है, और सचमुच इन्हें जब जब देखता हूँ यह खुला वीरान संस्कृति का घना हो सिमट आता है। और सचमुच इन्हें जब जब देखता हूँ यह खुला वीरान संस्कृति का घना हो सिमट आता है। और कवि यहाँ पर यह कह रहे हैं कि जब भी मैं सच कह रहा हूँ, इन्हें जब जब मैं देखता हूँ, कलगी बाजरे की और हरी बिछली जो घास है, उसको मैं जब जब देखता हूँ यह खुला वीरान संस्कृति का घना सिमट हो आता है कि जो पूरा विश्व है, जो पूरी सृष्टि है, उसका विस्तार मानव वो सिमट कर उसमें आ जाता है। सिंपल सा कहने का मतलब ये है कि उसको अपनी जो प्रेमिका है उसे उसमें ही सारा संसार दिख रहा है। और कलगी बाजरे की प्रतीक हमने कहा है कि वो कलगी बाजरे की या हरी बिछली घास ही उसको कह रहा है कि सृष्टि का जो विस्तार है, जो एकांतपन है, जो घना हो सिमट आता है, सब का सब मानव एक तरीके से उसमें समाहित है। मतलब पूरे संसार की जो सुंदरता है, उसका जो एकाकीपन है, है ना, उसका जो एकांतपन है, वो उसमें उसको मिलता है, देखने में मिलता है। और मैं एकांत होता हूँ समर्पित, और मैं सब कुछ समर्पित करके उसी में विलीन होता हूँ, मतलब उसमें ही खो जाता हूँ। ये यहाँ पर वो कह रहे हैं कि ये चीज़ है। शब्द जादू हैं मगर क्या यह समर्पण कुछ भी नहीं। वो कहता है कि शब्द क्या हैं, वो तो सिर्फ जादू हैं या उलझाव मात्र हैं कि शब्दों के ज़रिए हम क्या है उलझा सकते हैं दूसरे व्यक्ति को, उसको चिकनी चुपड़ी बातें उससे कह, कह सकते हैं, जो प्रेमिका से प्रेमी कहते भी हैं। वो कहता है कि शब्द जादू हैं मगर क्या यह समर्पण कुछ भी नहीं। मतलब जिस समर्पण भाव से, जिस गहराई से, जिस जुड़ाव से, जिस लगाव से हम ये चीज़ कह रहे हैं, जो समर्पण हमारा दूसरों के प्रति होता है, क्या वो कुछ भी नहीं है? ये अपने आप में एक प्रश्न यहाँ पर करते हैं अज्ञेय जी, और उन सब के लिए भी ये प्रश्न है कि शब्दों के जाल में न उलझकर आपके अंदर समर्पण भाव कितना है अपने प्रेमी के लिए या अपनी प्रेमिका के लिए या फिर संसार में हर एक दूसरे प्राणी के लिए, ये चीज़ ज़रूरी है। यही इस कविता के माध्यम से अज्ञेय जी ने बताने की कोशिश की है। और ये आखिरी की जो पंक्तियां हैं देखिए, ये परीक्षा के रिगार्डिंग बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपने देखा होगा कई बार प्रीवियस ईयर पेपर में इनको पूछा गया है कि शब्द जादू हैं मगर क्या यह समर्पण कुछ भी नहीं है, यह पंक्तियां किसकी हैं? तो ये अज्ञेय जी की कविता कलगी बाजरे की कविता से ली गई हैं। ठीक है, तो ये थी इस कविता की थोड़ी सी व्याख्या, और I hope आप लोगों को समझ आया होगा कि इसमें अज्ञेय जी क्या कहना चाहते हैं। अगर इसमें दोस्तों मुझसे कुछ गलती हो गई हो या कुछ और सुझाव आपके हों तो आप वो भी हमसे साझा कर सकते हैं। आप कमेंट सेक्शन में जाकर बेझिझक वो चीज़ें कह सकते हैं। अगर आपको हमारा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कहिए, और वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिए। फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, शुक्रिया, शब्बा खैर।